हलो गाइस नवस्कार पर्णा मैं विशाल चलिये में माजल पर्देश के वह मंदिल आया हुँ जहां उच्छे पारी पर बसा हुआ है चाहरी मंदिल और साथ हम देख सकते हैं गाइस चलिये दिखाते हैं मंदिल के खुबसुरत नजारा बहुत काफी संदर लग रहा है चलिय अंदर चलिके दिखाते हैं कि अंदर मोसम में कितना अच्छा है शलिए गाइस देख सकते हैं आगे पर रहे हैं आगे देखे गाइस यहां चपल जुताव देखे मंदर के मंदीर के अगल बगल के क्या नजारा है गाइस चलिए गाइस देख सकते हैं अंदर के ऐसा सीने कि इस तरह का नजा रहा है गाइस देख सकते हैं बहुत काफिक प्राना मंदीर पहार पर बसा हुआ माचल प्रदेश के इंची पहाड़ी उपर देख सकते हैं कितनी खुबशुरत है कि इस देख सकते हैं हमें देखे तो मन भावना होगी है जारा दिखा रहा हैं कि इस जीवन में नहीं देखा होंगे ऐसा वादिया फोल से सजावा मंदीर देख सकते हैं कि अंदर का कुछ ऐसा सीन है देख सकते हैं कभी नहीं देखा होंगे गाइस बहुत खुबशुरत मैं जितना नहीं चाहा था उससे भी बहुत खुबशुरत है देख सकते हैं कि इहीं माचल करदेश के पहारों का बसा हुआ फूल बागया से सजावा मंदर भाई इस वीडियो को आप बहुत देखे बहुत खुबशुरत है इसका पक्टू भी लाएं सोचे नहीं थे ना सजा हुआ है कि देख सकते हैं कि यह सजा हुआ यह फूल बागया से सजा हुआ है यह काफी खुबशुरत मंदिर फिल्मों में ऐसा दिखा जाता था लेकिन मैं आज रियल देख रहा हूं माचल परदेश के उस बगया पर सजा हुआ उस बड़ी बगया पर सजा बाव मंदिर देख सकते हैं कि देख सकते हैं मैं आप लोगों को बहुत खुबसूरत में दिखा रहा है भाई बहुत काफी रूप है फिरियू में दिखा राओं इस मंदिर के बने मनमें कमरे पभूरेत ही यह जो मुझे मुझे पता नहीं पर यार के बसे फ़्ले मंतीर बहुत कुभसूरत है बहुत कुभसूरत देख सकते हैं पूरे अडरिया का छहां गया इस को रच सघ्धियू मंदिर हुआ चले और दिखाते हैं इसी फुष प्ली थिरहे करा और देख सकते हैं इस तरह यह है बहुत खुबार बने रहें आइसा इसा खुबसूरत नहीं देखाएंगे कि देखिए जिक आप पी कुबसूरत है कि जाइए मंदीर इंगर को जिसकते हैं कि चारो तर्फ में दिखा रहा है और इल बना बने बस कर रहा है हमरे को इल बना बैठके है लेगे लिए